याश्की किस आदत ने किया सबको इंप्रेस क्या था KGF का सच? सबसे बड़ा योधा मा होती है ये डायलोग आज भला कौन नहीं बता सकता कि किस मूवी का है लेकिन हर किसी में वो बात नहीं होती है कि वो पिच्चर और डायलोग में ये दमला पाए लेकिन हमारे साउट के सूपर हिट अक्टर यश में ये बात कूट कूट के भरी हुई नजर आती है वैसे आज के इस गुनगान के पीछे का कारण मुझे लगता है आप समझ ही गए होंगे कि आज हम KGF के बारे में बात करने जा रहे हैं और उस से भी बड़ा जटका देंगे लेकिन खुशी वाला जटका दोस्तों मैं आपको बता देना चाहूंगी कि बहुत ही जड़ हमें बेक स्क्रीन पर KGF 3 देखने का मौकम दे सकता है मुझे पता है कि ये खबर सुनकर आप खुशी के मारे उचल ही गए होंगे और उचलना बनता भी है आज हम सब यश की तारिफ करते हुए नजर आते हैं लेकिन यहां तक पहुचने के लिए उन्होंने कितना संगर्श किया है ये शायद ही उनके अलावा और कोई समझ पाएगा जनता का तो काम यही होता है कि अगर किसी मूवी की स्टोरी और आक्टर पसंद आ गए तो उसे सर पे बिठा लो और अगर नहीं तो बहुत समय नहीं लगता बड़े-बड़े आक्टर्स के स्टार्डम को खतम होने में और ये यश की मैनित ही तो है जिसकी वज़े से KGF और KGF 2 दोनों ही मूवीज ने Box Office कलेक्शन में रिकॉर्ड सेट किया है और इस मूवीज ने अपने आप में एक ऐसा रिकॉर्ड सेट किया है जिसे तोड़ पाना खुद Bollywood के वेल-ेस्टाबलिश्ट कलाकार जैसे कि सिल्मान खान और शारु खान जिसे सितारे भी नहीं कर सकते हैं 21 दिसमबर 2018 में इस मूवी का पहला पार्ट यानि कि KGF चाप्टर 1 के नाम से रिलीज हुआ था और फिर दूसरा चाप्टर 4 साल बात 14 अप्रेल 2022 में रिलीज हुआ है इन दोनों मूवीज में KGF माइन्स की गजब हिस्टरी को दिखाया गया है दोस्तों गौर फर्माने की बात तो ये है कि फैंस इन दोनों पार्ट के किरदार के ऐसे दिवाने हुए हैं कि अब इसके तीसरे पार्ट के रिलीज होने का वेट ही नहीं कर पा रहे है वो जल से जल पैसे इस कहानी को आगे बढ़ते हुई देखना चाहते हैं वहीं अब मैं आपको एक बार इसके कास्ट और क्रू मेंबर के याद दिला दू क्या आपको पता है कि KGF फिल्म में जिस खांदान की कहानी को दिखाया गया है वो असल कहानी है और उसका इतिहाद सौ सालों से भी जादा पराना है दोस्तो KGF फिल्म की कहानी जितनी खूनी है असल में भी इसकी हिस्ट्री उतनी ही भयंकर है तो चलिए जानते हैं कि आखर KGF की क्या है रियल हिस्ट्री KGF जिसका फुल फॉर्म है कोलर गोल्ड फील्ड जो करनाटका के एक शहर कोलर से 30 किलोमीटर की दूरी पे है ये एक माइनिंग एरिया है और ऐसा भी माना जाता है कि 20 साल पहले इस माइनिंग एरिया से सोने की खुदाई करी जाती थी पहले इस एरिया के आसपास लोग नहीं रहा करते थे और ऐसे ही बहुत सारी इंट्रेस्टिंग बाते हैं जो हमें टॉलिवुड के थुरू KGF चाप्टर 1 और KGF चाप्टर 2 में नजर आई चुकी थी दोस्तों अब हम आपसे सारे फैन से बस एक ही गुजारिश करेंगे कि अपना काम और पेशन्स बनाए रखें और मूवी के रिलीज होने का वेट करें और ये देखना है कि इस बार आखिर कैस से यश और उसकी पूरी टीम मिलकर पब्लिक को अपना दिवाना बना लेती है एक अच्छी स्टोरी तो बस एक अच्छी स्टोरी होती है और अब चाहे वो साउथ की हो या बॉलिवोड इससे फरक नहीं पड़ता जनता को चाहिए entertainment और वो हर तरहां से इस मूवी को देखकर entertain होना पसंद करती है बस इसकी स्टोरी दमदार होने चाहिए excited तो यश का हर फैन है अखिर अब इस नए सीकूल में क्या दिखाया जाएगा ऐसे ही केजिएफ के और खबरे जानने के लिए जुड़े रहे है हमारे चानल के साथ इस चानल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हम इसले के लिए जाएगा जब ये जानने कीजिए knatt है